नमस्कार, स्वागत है jharkhand की फटाफट ताज़ा बड़ी खबरों में। पहली बड़ी खबर, jharkhand में आज बारिश के आसार। jharkhand में आज हल्की बारिश के आसार हैं। jharkhand का मौसम में बदलाव होने के संकेत मिल रहे हैं। हवा के रुख में बदलाव आने से आसमान में बादल छा रहे हैं। बता दें कि jharkhand में शुक्रवार को राजधानी रांची समेत jharkhand के दक्षिण भागों में हल्की बारिश होने की संभावना भी जताई गई है। हालांकि तीन नवंबर के बाद बादल साफ हो जाएंगे और मौसम के साफ होने का अनुमान जताया गया है। बादल छाए रहने के कारण jharkhand में न्यूनतम तापमान में एक से दो डिग्री की वृद्धि हो सकती है। वहीं अधिकतम तापमान में लगभग एक डिग्री की गिरावट दर्ज की जा सकती है। मीडिया की खबरों को माने तो पश्चिमोत्तर भागों में पश्चिमी विक्षोभ का प्रभाव है। इससे jharkhand के ऊपरी वातावरण में हल्के बादल छाए हुए हैं, जबकि वातावरण के निचले भागों में दक्षिण पूर्व की नम हवाएं आ रही हैं। इससे बादल गहराएंगे और jharkhand की राजधानी रांची समेत jharkhand में कहीं-कहीं हल्की बारिश होने की संभावना बन रही है। jharkhand के किसानों के लिए बड़ी खुशखबरी, किसानों को अब मिलेगा नब्बे प्रतिशत अनुदान पर बीज। jharkhand के किसानों के दिन अच्छे आने वाले हैं, क्योंकि jharkhand के किसानों को सरकार नब्बे प्रतिशत अनुदान पर बीज देगी। बता दें कि रबी फसल के बीज के लिए बीज उपलब्ध कराने की तैयारी चल रही है। इसको लेकर निदेशालय के स्तर से अनुदान का प्रस्ताव कृषि विभाग को भेज दिया गया है। खबरों को माने तो इस प्रस्ताव पर वित्त विभाग की अनुमति मिलते ही इसे कैबिनेट में भेजा जाएगा। हालांकि किसानों की डिमांड को देखते हुए गेहूं, मसूर और सरसों के बीज की आपूर्ति के लिए राष्ट्रीय बीज निगम को निर्देशित कर दिया गया है। संभावना जताई जा रही है कि दो सप्ताह में किसानों को बीज मिलना भी शुरू हो जाएगा। इधर गढ़वा से बड़ी खबर है, यहां ग्रामीणों और पुलिस के बीच हुई झड़प। jharkhand के गढ़वा से बड़ी खबर है, यहां कोर्ट के ऑर्डर के बाद दखल करने पहुंचे प्रशासन और दूसरे पक्ष के लोगों के बीच जमीन की मापी के दौरान हिंसक झड़प हो गई। खबरों को माने तो इस दौरान तीन पुलिस जवान सहित चार लोग जख्मी हो गए हैं। बता दें कि यह घटना रमना अंचल के बहियार खुर्द की है। खबरों को माने तो प्रेमनाथ उरांव और हरिहर उरांव के बीच चल रहे भूमि विवाद में कोर्ट का फैसला प्रेमनाथ उरांव के पक्ष में आने के बाद प्रशासन दखल देने के लिए पहुंचा था। दोनों पक्षों के बीच लगभग बीस एकड़ भूमि का विवाद बताया जा रहा है। बताया जा रहा है कि मामला न्यायालय में है। जमीन की मापी के दौरान पुलिस प्रशासन और दूसरे पक्ष के लोगों में झड़प होने लगी। देखते ही देखते बहियार मोड़ रणभूमि में तब्दील हो गया।
मुख्यमंत्री hemant soren का केंद्र पर तीखा हमला, कहा उन्हें पता ही नहीं कैसे काबू करे महंगाई। मुख्यमंत्री hemant soren ने केंद्र पर तीखा हमला बोला है। महंगाई के मुद्दे पर विपक्ष आक्रामक हो गया है। तमाम राजनीतिक दल केंद्र सरकार जहां सरकार पर जमकर हमला बोल रहे हैं। इसी बीच jharkhand के सीएम hemant soren ने भी मंगलवार को केंद्र पर निशाना साधा। उन्होंने कहा, इसका असर न केवल आम लोगों पर पड़ा है बल्कि jharkhand सरकार पर भी होता है। उन्होंने हमला करते हुए कहा, बीजेपी लगातार उनकी सरकार गिराने की कोशिश कर रही है। बता दें कि मुख्यमंत्री hemant soren पलामू में आयोजित रोजगार मेले में बोलते हुए उन्होंने कहा, राज्य श्रम विभाग के जरिए तीस हजार से अधिक युवाओं को निजी क्षेत्र में नौकरियां दी गई हैं। इस दौरान महंगाई के खिलाफ केंद्र पर हमला करते हुए उन्होंने कहा, दो हज़ार चौदह से पहले यू पी ए शासन के दौरान एल पी जी सिलेंडर की कीमत लगभग पाँच सौ रुपये थी, अब यह लगभग बारह सौ रुपये है। एन सी पी विधायक कमलेश कुमार सिंह ने jharkhand की hemant soren सरकार से लिया समर्थन वापस। jharkhand में अजीत पवार गुट विधायक कमलेश कुमार सिंह ने jharkhand की hemant soren सरकार से अपना समर्थन वापस ले लिया है। वर्ष दो हज़ार उन्नीस के चुनाव के बाद jharkhand में गठबंधन वाली सरकार के गठन के समय एन सी पी के एकमात्र विधायक ने hemant soren सरकार को समर्थन दिया था। समर्थन वापसी की वजह हुसैनाबाद को अब तक जिला नहीं बनाना, बालू घाट की नीलामी नहीं करना, प्रखंड में अधिकारियों के खाली पद सहित कई मुद्दे शामिल हैं। बता दें कि एक माह पहले ही एन सी पी विधायक ने jharkhand सरकार को अपनी मांग को पूरा करने को लेकर अल्टीमेटम दिया था। जब jharkhand की hemant soren सरकार ने उनकी मांगों पर गौर नहीं फरमाया, तब समर्थन वापसी की घोषणा की गई। विधायक कमलेश कुमार सिंह ने कहा कि समर्थन वापसी का पत्र राज्यपाल को भेज दिया गया है। उन्होंने hemant soren पर वादा खिलाफी का आरोप लगाया है। कहा कि कई बार सदन से लेकर बाहर तक आश्वासन देने के बावजूद हुसैनाबाद को जिला बनाने का अपना वादा पूरा नहीं किया। दसवीं पास युवाओं के लिए आर्मी में निकली नौकरियां, इन पदों पर होगी भर्ती। आर्मी एयर डिफेंस कॉलेज द्वारा फायरमैन के पंद्रह जहां पदों पर भर्ती का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। दसवीं पास योग्य और इच्छुक उम्मीदवार ग्यारह दिसंबर तक आवेदन कर सकते हैं। इसमें सामान्य कोटि के लिए सात पद, ओ बी सी के लिए चार पद, ई डब्ल्यू एस के लिए एक पद, अनुसूचित जाति के लिए दो पद और अनुसूचित जनजाति के लिए एक पद शामिल हैं, जबकि एक्स सर्विसमैन के लिए एक पद रिजर्व रख दिया गया है।
Army air defence college fireman भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो गई है। उम्मीदवार पंद्रह पदों के लिए ग्यारह दिसंबर तक आवेदन जमा करवा सकते हैं। इसके अतिरिक्त सभी श्रेणियां के जहां श्रेणियों के उम्मीदवारों के लिए आवेदन मुफ्त रखा गया है। पात्र उम्मीदवारों की शारीरिक दक्षता परीक्षा और लिखित परीक्षा होगी। दोनों चरणों में सफल होने वाले उम्मीदवारों का दस्तावेज सत्यापन व मेडिकल जांच के पश्चात अंतिम रूप से चयन किया जाएगा। ऑनलाइन आवेदन ग्यारह दिसंबर तक विभागीय website Indian army dot N I C dot I N पर आवेदन कर सकेंगे। Army air defence college fireman भर्ती दो हज़ार तेईस के लिए न्यूनतम आयु अठारह वर्ष, साथ ही अधिकतम उम्र सत्ताईस वर्ष तक रखी गई है। इस भर्ती में आयु की गणना ग्यारह दिसंबर दो हज़ार तेईस को आधार मानकर की जाएगी। इसके अतिरिक्त O B C, E W S, S C, S T और आरक्षित वर्गों को सरकार के नियमानुसार अधिकतम आयु सीमा में छूट दी गई है। देशवासियों को बड़ा झटका, एक नवंबर से हो गए हैं बड़े बदलाव। एक नवंबर की तारीख के साथ ही नए महीने का आगाज हो गया है। इसके साथ ही देश में कई अहम बड़े बदलाव भी हो गए हैं। इन बदलावों के साथ ही लोगों की जेब पर भी असर पड़ने वाला है और लोगों की रोज़मर्रा की ज़िंदगी भी इससे प्रभावित होगी। देश के लोगों को इन अहम बदलावों के बारे में जानकारी जरूर होनी चाहिए। बता दें कि नवंबर की शुरुआत के साथ ही लोगों को महंगाई का बड़ा झटका लगा है। कॉमर्शियल गैस सिलेंडर के दाम बढ़ गए हैं। अब इनके दाम एक सौ एक दशमलव पाँच शून्य रुपये तक बढ़ गए हैं। नई दरें एक नवंबर दो हज़ार तेईस से लागू हो चुकी हैं। इसके साथ ही अब देश की राजधानी दिल्ली में उन्नीस किलोग्राम एल पी जी सिलेंडर की कीमत अठारह सौ तैंतीस रुपये हो गई है। वहीं घरेलू एल पी जी सिलेंडर के दाम में कोई बदलाव नहीं हुआ है। साथ ही सरकार ने कच्चे जी हां सरकार ने देश में उत्पादित कच्चे तेल पर अप्रत्याशित लाभ कर यानी विंडफॉल प्रॉफिट टैक्स को बढ़ा दिया, जबकि डीजल निर्यात पर कर में कटौती कर दी गई। घरेलू स्तर पर उत्पादित कच्चे तेल पर विशेष अतिरिक्त उत्पाद शुल्क या एस ई जी हाँ एस ए ई डी के रूप में लगाए जाने वाला कर नौ हज़ार पचास रुपये प्रति टन से बढ़ाकर नौ हज़ार आठ सौ रुपये प्रति टन कर दिया गया है। सरकार ने जारी किए आंकड़े, इकहत्तर फीसदी सड़क हादसों में ओवर स्पीडिंग बनी मौत का कारण। भारत में रोड दुर्घटना में हुई मौत एक चिंता का विषय बन गया है। सड़क हादसों के वजह से लाखों लोगों की जान चली जा रही है। इनमें अधिकतर मौतें ओवर स्पीड ड्राइविंग के कारण से हो रही हैं।
वर्ष दो हज़ार बाईस में रोड दुर्घटना में होने वाली हर दस मौतों में से सात का कारण तेज रफ्तार थी। इस साल सड़क दुर्घटनाओं में रिकॉर्ड एक लाख अड़सठ हज़ार चार सौ चौरानबे मौत हुई और चार लाख लोग घायल हुए, जिसमें दो लाख के लगभग लोग गंभीर रूप से घायल हुए। इसके अलावा यातायात नियमों को ताक पर रखकर रॉन्ग साइड ड्राइविंग मौत की दूसरी सबसे बड़ी वजह बनी है। साथ ही सड़सठ हज़ार ऐसे लोगों ने अपनी जान गंवाई जिन्होंने निर्धारित सुरक्षा उपकरण, सीट बेल्ट और हेलमेट का इस्तेमाल नहीं किया था। सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय की ओर से मंगलवार यानी इकतीस अक्टूबर को ये आंकड़े जारी किए गए हैं। बता दें कि मंत्रालय की ओर से जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार हेलमेट न पहनने के कारण से पचास हज़ार से ज़्यादा लोगों की मौत हो गई, जबकि इससे दोगुने लोग घायल हुए हैं। इसमें पैंतीस हज़ार छः सौ बानबे लोगों की मौत बाइक चलाते समय और चौदह हज़ार तीन सौ सैंतीस लोगों की मौत बाइक पर पीछे बैठने के दौरान हुई है। इसी तरह सोलह हज़ार सात सौ पंद्रह लोगों की मौत सेट सीट बेल्ट न पहनने की वजह से हुई है और बयालीस हज़ार तीन सौ लोग ऐसे मामलों में जख्मी हुए हैं। आंकड़ों में बताया गया है कि साल दो हज़ार बाईस में राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में लाखों सड़क हादसे दर्ज किए गए, जिनमें ज़्यादातर मामलों में लोगों की जान गई और लोग घायल भी हुए। यानी वर्ष दो हज़ार इक्कीस से ज़्यादा हादसे दो हज़ार बाईस में हुए। पिछले सालों जी हां पिछले पाँच सालों में सड़क दुर्घटनाओं और मौतों के तुलनात्मक विश्लेषण से पता चला है कि सड़क पर होने वाली मौतों के मुख्य कारण के रूप में तेज़ गति की हिस्सेदारी दो हज़ार अठारह में चौंसठ प्रतिशत से बढ़कर दो हज़ार बाईस में इकहत्तर प्रतिशत हो गई है। चंद्रयान थ्री पर बड़ी खुशखबरी, न्यूक्लियर एनर्जी से हो रहा बड़ा काम। चंद्रयान थ्री की सफलता से भारत की दुनिया में खूब वाहवाही हुई। भारत चांद की सतह पर सुरक्षित उतरने वाला अमेरिका, रूस और चीन के बाद चौथा देश बन गया था। मिशन की सफलता के बाद अभी से लेकर एक अहम जानकारी सामने आ रही है। मीडिया की खबरों को माने तो चंद्रयान थ्री के प्रोपल्शन मॉड्यूल में न्यूक्लियर एनर्जी का इस्तेमाल किया गया था, जिसकी मदद से वो अभी भी चंद्रमा के चक्कर काट रहा है। परमाणु ऊर्जा की मदद से चंद्रयान थ्री का प्रोपल्शन मॉड्यूल अगले कई सालों तक ऐसे ही चंद्रमा के चक्कर काटता रहेगा। तेईस अगस्त को चंद्रयान चांद पर लैंड हुआ था। इससे करीब एक सप्ताह पहले यानी सत्रह अगस्त को प्रोपल्शन मॉड्यूल चंद्रयान से अलग हुआ। शुरुआत में इसकी लाइफ तीन से छः महीने बताई गई। अब कहा जा रहा है कि न्यूक्लियर एनर्जी की मदद से यह अगले दो से तीन सालों तक काम करता रहेगा। चांद की अहम जानकारियाँ पृथ्वी पर इसरो को मिलती रहेगी। भारत का मून मिशन जब लॉन्च हुआ था तब इस मॉड्यूल में एक हज़ार छह सौ छियानवे किलो ईंधन था, जिसकी मदद से चंद्रयान ने पहले पृथ्वी के पांच चक्कर लगाए, फिर चांद के छह चक्कर लगाए। परमाणु ऊर्जा के जी हाँ ऊर्जा आयोग के अध्यक्ष अजीत कुमार मोहंती ने अखबार से बात करने के दौरान कहा कि मुझे खुशी है कि भारत का परमाणु क्षेत्र इतने महत्वपूर्ण अंतरिक्ष मिशन का हिस्सा हो सकता है। तीन नवंबर को होगी राज्यसभा की विशेषाधिकार समिति की बैठक। राज्यसभा की विशेषाधिकार समिति की बैठक तीन नवंबर को होगी, जिसमें सभी लंबित मामलों की समीक्षा की जाएगी ताकि राज्यों की परिषद की सिफारिशों पर विचार करने के लिए विशेष जी हाँ विशेषाधिकार हनन के मामलों में रिपोर्ट को तेजी से आगे बढ़ाया जा सके और अंतिम रूप दिया जा सके। मीडिया की खबरों को माने तो समिति के समक्ष आप सांसद राघव चड्ढा, संजय सिंह और तृणमूल कांग्रेस टी एम सी के सांसद डेरेक ओ ब्रायन के मामले लंबित हैं। राघव चड्ढा के मामले में सुप्रीम कोर्ट की हालिया टिप्पणियों की पृष्ठभूमि में समिति की आगामी बैठक महत्वपूर्ण है। बता दें कि राज्यसभा में बीते ग्यारह अगस्त को सदन के नेता पीयूष गोयल ने एक प्रस्ताव पेश किया था। प्रस्तावित चयन समिति के कुछ सदस्यों के नाम उनकी सहमति के बिना शामिल करने के लिए आप नेता राघव के खिलाफ कार्रवाई की मांग की गई थी। राज्यसभा से प्रस्ताव पारित होने के बाद चड्ढा को विशेषाधिकार समिति की रिपोर्ट लंबित रहने तक नियमों के घोर उल्लंघन, कदाचार, उदंड रवैया और अवमाननापूर्ण आचरण के लिए मानसून सत्र के आखिरी दिन निलंबित कर दिया गया था।